हालेलुया। ये ऐसा ड्रामा था, है ना, हमने भी आ, रो दिए। अगर ड्रामा देख के अगर आपको रोना आता है तो जो हकीकत है उसको सोचकर कितना रोना आना चाहिए। Hallelujah, hallelujah. सो आइए हम इस समय परमेश्वर के वचनों में जाएँ और हम चाहेंगे कि आप सभी लोग परमेश्वर के वचन को ध्यान से सुने, परमेश्वर के वचन को इज्जत दे, क्योंकि जो लोग प्रभु को प्यार करते हैं, प्रभु की इज्जत करते हैं, वे लोग परमेश्वर के वचन की इज्जत करते हैं। Hallelujah, hallelujah. सभी लोग सुन रहे? सभी लोग सो रहे? जो भी लोग सो रहे बोलो हालेलुया, धन्यवाद आपका। जो लोग सुन रहे बोलो हालेलुया, बहुत अच्छे। मैं वचन में जाने के पहले आपसे दो चीज कहूंगा। नीति वचन तेरह का तेरह में लिखा है, जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन को तुच्छ जानता है वो नष्ट हो जाता है। फिर से मैं आपको दोहरा रहा हूं, जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन को तुच्छ जानता है वो नष्ट हो जाता है। उसका मतलब क्या है? जो लोग परमेश्वर के वचन को इज्जत नहीं देते, जो लोग परमेश्वर के वचन को सुनने के टाइम यहां वहां देखते रहते हैं, आपस में बातें करते रहते हैं या फिर घूमते रहते हैं, भटकते रहते हैं, ये वे लोग हैं जो प्रभु के वचन को इज्जत नहीं देते। और प्रभु का वचन कहता है कि जो लोग परमेश्वर के वचन को तुच्छ जानते हैं, उसको इज्जत नहीं देते, आदर नहीं करते हैं, ध्यान से सुनते नहीं हैं और सच्चे दिल से ग्रहण नहीं करते हैं, वे लोग नष्ट हो जाते हैं। Hallelujah, hallelujah. सो अगर आप प्रभु की इज्जत करते हैं तो आप उसके वचन की इज्जत करेंगे, और आप अगर नाश नहीं होना चाहते हैं तो आज आप प्रभु के वचन को इज्जत देंगे। Hallelujah, hallelujah. मैं आपसे इज्जत कमाने नहीं आया, मेरी आपसे सिर्फ इतनी दरखास्त है कि आप इस परमेश्वर के वचन की, जिसका मैं दास हूँ, उस परमेश्वर के वचन की इज्जत करना सीखो। हालेलुया। क्योंकि बहुत सारे लोग वचन के टाइम बातें करते हैं, फ़ोन लेके यहाँ वहाँ घूमते हैं या फिर सो जाते हैं, है ना। सो ऐसे आप मत करो।
क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि जो लोग प्रभु के वचन को तुच्छ जानते हैं वे लोग नाश हो जाते हैं। और प्रभु का वचन ये भी कहता है नीति वचन 28 का 9 में कि जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन को सुनने से अपना मुंह फेर लेता है उसकी प्रार्थना घृणित ठहरती है। जो व्यक्ति परमेश्वर के वचन को सुनता नहीं है, प्रभु उसकी प्रार्थना भी कभी नहीं सुनता। बहुत सारे लोगों की ये पुकार रहती है कि हे परमेश्वर, मैंने तुझसे कितनी दुआएं की, कितनी प्रार्थनाएं की, लेकिन तू मेरी प्रार्थना क्यों नहीं सुनता? तब एक आवाज आती है कि जब भी मेरे वचन का प्रचार होता था तब तू सोता था, तू ध्यान से सुनता नहीं था, तू आपस में बातें करता था, तू तेरे मोबाइल में लगे रहता था, तो यहां वहां घूमते फिरते था। हालेलुया, हालेलुया। और इसीलिए मैंने तेरी प्रार्थना नहीं सुनी। जो व्यक्ति प्रभु का नहीं सुनता है, प्रभु भी उसका नहीं सुनेगा। हालेलुया। अगर आप चाहते हैं कि तुम्हारी प्रार्थनाएं सुनी जाए, प्रभु आपकी प्रार्थनाओं का अगर उत्तर दे, तो जब भी वचन पढ़ते हो, जब भी वचन सुनते हो, बड़े ध्यान से, बड़े गौर से। Hallelujah, hallelujah. और एक वचन कहने के पहले मैं आज आपको बड़े विश्वास से कहना चाहता हूं, आप में से मुझे नहीं पता कितने लोग आज सच में आप बीमार हैं, कितने लोग आप आज सच में आप बीमार हैं। आपको हो सकता है आज, हो सकता है काफ़ी हफ्ते से, काफ़ी महीने से आपको सर का दर्द है, आपके गले में दर्द है, छाती में दर्द है, पेट में दर्द है, कमर में दर्द है, घुटने में दर्द है, या आपके शरीर में कहीं पे भी गांठ है, कुछ भी आपको शरीर से लेकर कोई भी ऐसी समस्याएं हैं, अंदरूनी है, बाहरी है, जो भी है, है ना, ऐसे लोग हम चाहते हैं कि हाथ उठा लें। शर्माओ नहीं, डॉक्टर के पास जाते हो आप शर्माते नहीं हैं, आप घूंघट ओढ़ के नहीं जाते। अगर दर्द है तो ईमानदारी से हाथ उठा लो, नहीं है तो मत उठाओ। कहीं पे भी किसके भी शरीर में गांठ है, गोला है, या पेट में पथरी है, या हड्डियों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, या वात की कोई समस्या है, उंगली में है, मुक्का मार लगा है, फ्रैक्चर हुआ है, या आप सही ढंग से चल नहीं सकते, ऐसा जो भी लोग हैं ईमानदारी से पूरा हाथ उठा ले। ओके, आप सोचते होंगे मैंने ऐसा क्यों कहा। हालेलुया। हाथ नीचे कर ले।
भजन संहिता 107 का 20 में लिखा है, वह अपने वचन के द्वारा उनको चंगा करता है और जिस गड्ढे में वे पड़े हैं उससे बाहर निकालता है। हालेलुया। परमेश्वर अपने वचन के द्वारा उसके लोगों को क्या करता है? कौन चंगा करता है? अरे अच्छे से बोलो ना, कौन चंगा करता है? परमेश्वर। कैसे चंगा करता है? अपने वचन के द्वारा। आज प्रभु का जो वचन है आपके पास कैसे आ रहा है? उसके दास के जरिए। Hallelujah, hallelujah. मैं आपको चंगा करने वाला नहीं हूं, आज परमेश्वर आपको चंगा करेगा, लेकिन उसके वचन के द्वारा। तो जितने भी लोगों ने हाथ उठाया है, मेरी आपसे इतनी विनती है कि आप प्रभु के वचन को सिर्फ ध्यान से सुने और वचन सुनते सुनते इस जगह में न जाने कितने लोगों को आज प्रभु चंगा करेगा। कितने लोगों को विश्वास है? कितने लोगों को विश्वास है कि आज प्रभु वचन सुनने के द्वारा आपको चंगा करेगा? हालेलुया। क्योंकि आपका विश्वास मेरा काम है, विश्वास से प्रचार करना आपका काम है, विश्वास करना। हालेलुया। मैं मेरी बड़ाई नहीं करूंगा, मैं परमेश्वर को महिमा दूंगा। काफी जगहों में जब हम परमेश्वर के वचन को प्रचार हमने किया, कई जगहों में प्रभु ने तरह तरह से लोगों को चंगा किया। गांठें गायब हो गई, हड्डियों का दर्द और मुक्का मार, बहुत सारी आ, मैं आपको बयान नहीं कर सकता हूं कि इतने सारे अलग-अलग चमत्कार परमेश्वर ने लोगों को किया सिर्फ वचन सुनने के द्वारा। हालेलुया। बिना प्रार्थना किए। आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि प्रभु अपने वचन के द्वारा लोगों को चंगा करता है। और आज जितने भी लोग यहाँ बैठे हैं, अगर आप प्रभु के ध्यान से सुनोगे, हो सकता है आपका और भी कोई प्रॉब्लम हो, कर्जे में है, पैसा अटका है, आपके घर में झगड़ा होता है, आपका पत्नी के साथ जमता नहीं है, या आप जो आए हो आप ही के घर में कोई बीमार पड़ा है, तो अगर आप प्रभु के वचन को ध्यान से सुनोगे तो प्रभु आपके घर में बीमार व्यक्ति को भी चंगा करेगा। हालेलुया। कुछ भी प्रॉब्लम है, आंखों का, कानों का, दांतों का, कुछ भी आपके बॉडी में है, परमेश्वर कुछ भी कर सकता है, उसके लिए कुछ भी कठिन नहीं है। Hallelujah, hallelujah. और आप में से बहुत सारे लोग इस बात के गवाह हैं, आपने अपनी आंखों से देखा है, जो लोग कलीसिया में आते हैं, प्रभु वचन सुनने के द्वारा कई बार कई लोगों को चंगा किया है। कितने लोग इस बात के गवाह हैं? क्या अपना हाथ उठा सकते हैं?
हाँ, ये आप लोग गवाह हैं क्योंकि आपने ये चीज को चखा है और आज भी परमेश्वर करेगा। हालेलुया। सो वचन सुनते समय बात नहीं करना, कहीं घूमना नहीं, हाँ, और सो मत जाना, और इधर उधर ये लाइट वो लाइट नहीं देखना, क्योंकि हम थोड़े समय में आपको प्रभु का वचन सुनाएँगे। हालेलुया। आज क्रिसमस है, क्रिस्त में मस्त रहना है और यीशु मसीह के जन्म उत्सव को लेकर इस दुनिया में आ, खुशियाँ मनाई जाती है। लेकिन यीशु मसीह के जो आने का जो कारण है वो लोगों को आ, पता नहीं है कि यीशु मसीह दुनिया में क्यों आया। हालेलुया, हालेलुया। अगर कोई पढ़ सकता है तो मैं चाहूँगा कि लूका की पुस्तक दो का दस अगर कोई पढ़ सकता है तो बड़ी मेहरबानी होगी। लूका की पुस्तक लूका दो का दस, चलो मैं आपके लिए पढ़ता हूं, पर कोई तो bible लेके तैयार है ना। लूका की पुस्तक दूसरा अध्याय का दस। तब स्वर्गदूत ने उनसे कहा, मत डरो, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं जो सब लोगों के लिए होगा। आज दाऊद के नगर में तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है और यही मसीह प्रभु है। बड़े आनंद का समाचार तुम्हें सुनाता हूं, स्वर्गदूतों ने कहा। हालेलुया। और सबसे बड़ी चीज कहा कि जो सब लोगों के लिए होगा। किसके लिए? सब लोगों के लिए होगा। आज मैं आपसे कुछ सच्चाई कहूंगा, हो सकता है आपको यकीन हो ना हो, आप विश्वास करें ना करें, आपकी जिंदगी है। हालेलुया। लेकिन हम आज यीशु मसीह का जन्म उत्सव मनाया जा रहा है तो उनके जन्म उत्सव पर कुछ बातें तो कहना जरूरी है। हालेलुया, हालेलुया। तो लिखा है, मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं जो सब लोगों के लिए होगा। ये शब्द मुझे बड़ा अच्छा लगा, सब लोगों के लिए। किसके लिए? सब लोगों के लिए। जब भारत देश में कोई प्रधानमंत्री बनता है तो वो किसके लिए बनता है?
सब लोगों के लिए।
आप थोड़ा बोला करो। जब भारत देश में कोई प्रधानमंत्री बनता है तो वो किसके लिए बनता है?
सबके लिए। सबके लिए मतलब क्या? सबके लिए। हालेलुया। सबके लिए मतलब सबके लिए। और जितने भी भारत देश में लोग रहते हैं सबके लिए। हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया।
वैसे ही परमेश्वर किसके लिए है?
सबके लिए, सबके लिए,
बोलो ना, सबके लिए। मेडिकल किसके लिए होता है?
सबके लिए,
हॉस्पिटल किसके लिए होता है?
सबके लिए,
ये हवा किसके लिए बनाई गई?
सबके लिए,
ये सूरज किसके लिए है?
सबके लिए, सबके लिए,
चाँद किसके लिए है? हवा किसके लिए है?
सबके लिए,
तो खुदा किसके लिए है?
सबके लिए।
सबके लिए। परमेश्वर सबके लिए। और एक देश में एक ही प्रधानमंत्री होता है और एक ही दुनिया है तो एक ही बनाने वाला भी है।
हालेलुया।
हालेलुया। मैं कभी-कभी सोचता हूं, एक सूरज के अंदर इतनी ताकत है, इतनी मर्दानगी है कि पूरी कायनात को अकेला रोशनी देता है। सुन रहे? एक ही सूरज है जो America, Africa, London, Pakistan, Turkistan, सारे दुनिया को अकेला ही रोशनी देता है। सही है?
यस।
या उसके साथ और कई सूरज लोग हैं? अकेला, अकेला सूरज एक ऐसा बंदा है, अकेला सूरज एक ऐसा व्यक्ति है जो पूरी कायनात को अकेला रोशनी देता है। अगर वो अकेला रोशनी दे सकता है तो क्या एक परमेश्वर दुनिया संभाल नहीं सकता? क्या एक परमेश्वर दुनिया चला नहीं सकता? हाँ, हालेलुया। और एक ही यीशु मसीह है जो सारे जहाँ का उद्धार करने के लिए एक ही यीशु मसीह इस दुनिया में आया। यहाँ पे जो लिखा है कि मैं तुम्हें बड़े आनंद का समाचार सुनाता हूँ जो सब लोगों के लिए होगा, किसी एक प्रकार के लोगों के लिए नहीं, सब लोगों के लिए होगा। और लिखा है कि तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता जन्मा है। यीशु मसीह इस जगत का उद्धारकर्ता, मुक्तिदाता, मोक्षदाता है। यीशु मसीह इस दुनिया में आए लोगों को मोक्ष देने के लिए, मुक्ति देने के लिए। हालेलुया। आज लोग मोक्ष पाने के लिए, मुक्ति पाने के लिए, अपना पाप मिटाने के लिए इस दुनिया में लोग क्या कुछ नहीं करते, फिर भी पाप क्षमा नहीं होता, फिर भी मोक्ष नहीं मिलता, फिर भी मुक्ति नहीं मिलती।
लोग कहाँ कहाँ जाते हैं मुक्ति पाने के लिए और क्या क्या नहीं करके आते। एक शेर सुनिएगा। करते करते मुक्ति की तलाश, लोगों की जिंदगियाँ हो गई खलास। करते करते मुक्ति की तलाश, लोगों की जिंदगी हो गई खलास। पल भर में मिल गई मुक्ति उसे, चले आया जो यीशु मसीह के पास। हालेलुया, हालेलुया। पानी से पाप नहीं धुलता, पानी से मैल धुलती है। हालेलुया। और नेक काम करने से पाप कभी कटता नहीं है। दुनिया में कहा जाता है नेक काम करो, नेक काम करो, जिसकी भी लिस्ट निकालो तो सब ब्लैक लिस्ट में भरे पड़े हैं। हालेलुया। बातें तो हर कोई नेक काम की करता है, लेकिन जब बारी आती करने की तो हर कोई बुरा ही काम करता है। हालेलुया। और अगर कोई मुजरिम है, गुनहगार है, उसने झूठ बोला है, चोरी किया है या बलात्कार किया है, और वो जाकर कहीं नेक काम करे तो क्या अदालत उसे छोड़ देती है? हाँ? तो किसी मनुष्य का नेक काम उसको परमेश्वर से बचाने वाला नहीं है। हालेलुया, हालेलुया। किसी का नेक काम, किसी का जिंदगी में किया हुआ हजारों अच्छा काम आपको आपके पापों से नहीं बचाएगा, जब तक खुदा किसी को बख्श ना दे, जब तक वो परमेश्वर किसी को माफ ना कर दे, उसके पाप कभी क्षमा नहीं होंगे। हालेलुया। हर मनुष्य पापी है परमेश्वर की नजर में, और माफी सिर्फ वहीं से मिल सकती है। और वही माफी देने के लिए, आपका पाप मिटाने के लिए, मोक्ष मुक्ति देने के लिए स्वयं परमेश्वर मनुष्य बनकर इस धरती पर आया। हालेलुया। क्योंकि हम सब के सब पापी, पूरी दुनिया पापी है। क्योंकि जब परमेश्वर ने आदम हव्वा को बनाया तब उन्होंने पाप करके वो पति पत्नी पापी हो गए, और उन्हीं से पैदा होते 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 सारी दुनिया, सारी कायनात भर गई, और कोई भी पाक नहीं है। क्योंकि इस दुनिया के जो पहले पति पत्नी थे, नर नारी थे, वही परमेश्वर की नज़र में पापी निकले, और उन्हीं से बच्चे के बच्चे, बच्चे के बच्चे, बच्चे के बच्चे होते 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 पूरी दुनिया भर गई, और कोई पवित्र नहीं है। एक बच्चा जो माँ के पेट में पल रहा है वो भी पापी है, क्योंकि वो एक पापी का बीज है। हालेलुया, हालेलुया। अगर एक हापुस आम अगर आप उसको खा लो, उसकी गुठली काते साबुन से धो दो और ज़मीन में डाल दो तो कौन सा आम आएगा? तोतापुरी, दसारी, कौन सा आम आएगा? क्यों हापूस आएगा? क्योंकि उसकी नस्ल वही है। हालेलुया। इस दुनिया में जब परमेश्वर ने दुनिया बनाई तो बनाने के बाद एक नर एक नारी बनाया और उन्होंने परमेश्वर की बात नहीं माना, उन्होंने प्रभु की नज़र में पाप किया और फिर उन्हीं वो पापी हो गए और उन्हीं के बच्चे के बच्चे के बच्चे के बच्चे सारी दुनिया भर गई। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. और हम सब क्या हैं? इंसान हैं। हम सब क्या हैं? हम सब इंसान हैं। और हम सबको परमेश्वर ने बनाया और हम सबको माफ़ी की, मोक्ष की, मुक्ति की ज़रूरत है। Hallelujah, hallelujah. रब ने इंसान बनाया, मज़हब नहीं। रब ने इंसान बनाया, मज़हब नहीं। इंसान ने मज़हब बनाया, रब नहीं। हालेलुया। परमेश्वर ने मनुष्यों को बनाया, जाति को नहीं। ये तो लोग हैं जिन्होंने जातियों को बनाया, खुदा को नहीं। Hallelujah, hallelujah. सो सूरज सबके लिए है, चाँद सबके लिए है, आसमान सबके लिए है, धरती सबके लिए है, हवा पानी सबके लिए है, परमेश्वर भी सबके लिए है। हालेलुया। परमेश्वर किसी का बटा हुआ नहीं है और कोई भी खुदा को बांट नहीं सकता। आप सूरज को बांट सकते हैं? अरे बोलते रहो ना। चाँद को बांट सकते हैं? बरसात को बांट सकते हैं? हवाओं को बांट सकते हैं? आसमान को बांट सकते हैं? फिर खुदा को हम कैसे बांट सकते हैं कि ये मेरा है और वो तेरा है? किसी माँ बाप के चार बच्चे, किसी के आठ, किसी के दस होते हैं। प्रॉपर्टी बांट लेते हैं, पैसे बांट लेते हैं, आ, गहना सोना चांदी सब बांट लेते हैं। लेकिन जब बारी आती माँ बाप की तो कैसे बांटे? क्योंकि एक ही बाप एक ही माँ होता है। हम खुदा को नहीं बांट सकते। मैंने कहा हम खुदा को नहीं बांट सकते। हालेलुया। क्या इस भारत देश में जो इतने हजारों जाति के लोग हैं, क्या वो प्रधानमंत्री को बांट सकते हैं?
नहीं।
क्यों नहीं बांट सकते? एक ही है। <laughs> हालेलुया, हालेलुया, है ना। भले हजारों जात के लोग इस देश में रहते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को बांट नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो सबका है। वैसे एक ही दुनिया है, एक ही खुदा है, उसको हम नहीं बांट सकते।
हालेलुया, हालेलुया। और सबको एक ही जिंदगी मिली है और सबको एक ही मौत मिलेगी और उसके बाद सबका एक ही बार न्याय होएगा। कोई दूसरा, तीसरा, चौथा जन्म नहीं है। ये सब एक काल्पनिक कहानियां हैं, बातें हैं। इसी जन्म का भरोसा नहीं, कब मर जाएंगे, कब क्या होगा। दूसरे तीसरे जन्म का सोचना तो छोड़ दो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। इसी जिंदगी में अगर हम मोक्ष पा लिए, इसी जिंदगी में अगर हमको नई जिंदगी मिल गई, बहुत बड़ी बात है। हालेलुया। कंपनी में आदमी बार-बार भर्ती नहीं होता, बार-बार रिटायर नहीं होता। एक ही बार भर्ती होता है, एक ही बार रिटायर होता है, एक ही बार उसका हिसाब किताब होता है। वैसे इस दुनिया में एक ही बार इंसान आता है और एक ही बार मर जाता है और एक ही बार उसका हिसाब किताब हो जाता है। कोई दूसरा तीसरा जन्म नहीं है। हालेलुया। ये सिर्फ सुनने को बहुत अच्छा लगता है। मैंने कहा ये बातें सिर्फ सुनने को अच्छी लगती हैं। हालेलुया, हालेलुया। तो यीशु मसीह जो है इस जगत का उद्धार करता है और वो इस दुनिया में उसने जन्म लिया। हालेलुया। मत्ती एक का इक्कीस, मत्ती एक का इक्कीस, जल्दी से कोई।
वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा।
हाँ, लिखा है, लिखा है कि वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों को उनके पापों से उद्धार करेगा। हालेलुया, हालेलुया। आज लोगों को जॉब चाहिए, जीवन साथी चाहिए, बच्चे चाहिए, प्रमोशन चाहिए, इंक्रीमेंट चाहिए, अच्छा उनको पद चाहिए, लेकिन कोई भी मुक्ति पाने के लिए, पाप क्षमा पाने के लिए आदमी सोचता ही नहीं। और क्या फायदा? bible में लिखा है, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त कर ले और अपनी ही आत्मा गवा दे, उसे क्या फायदा? कोई भी व्यक्ति कितना भी बड़ा हो, कितना भी नामचीन हो, कितना भी पैसे वाला हो, हालेलुया, एक चीज हमेशा याद रखना, कभी किसी की कफन में जेब नहीं होता, कभी किसी की कफन में जेब नहीं होता। मेरे यारो, मर जाने के बाद कोई औरंगजेब नहीं होता। हालेलुया। बच्चा जब पैदा होता है तो उसको सफेद कपड़े में लपेटते हैं और उसमें जेब नहीं होती, और जब इंसान मर जाता है तो उसको सफेद कपड़े में लपेटते हैं, उसमें भी जेब नहीं होती। ना कुछ लेके आए थे, ना कुछ लेके जाओगे।
हालेलुया।
हालेलुया,
और जैसे आसमान है तो धरती है, उजाला है तो अंधेरा है, जिंदगी है तो मौत है, परमेश्वर है तो शैतान है, वैसे ही स्वर्ग भी है नरक भी है।
हालेलुया,
मानो ना मानो आपकी बात, लेकिन सच्चाई यही है। हालेलुया।
हालेलुया।
इस दुनिया में हम सब आ गए हैं। एक शायरी है, चले तो आए तुम इस जहां में खुदा के लाने से, पर अब तक तुमने क्या किया है खुदा के बताने से। आप सबको परमेश्वर ने जिंदगी दी, साठ सत्तर अस्सी साल की जो भी है, आप दुनिया में आए हो। आधी उम्र तो बीत गई, किसी के आधे से ज़्यादा बीत गई, थोड़ी बची कुची है यारो, वो भी बीत जाएगी। और एक दिन करके हम और आप सब धीरे धीरे दुनिया से चले जाएंगे। लेकिन एक सवाल है, मरता तो हर कोई है, लेकिन मरने के बाद जाता कहाँ है? हालेलुया। एक दिन तुम सब मरोगे, मैं भी मरूंगा, जितने भी दुनिया में आए हैं सब मरेंगे। लेकिन एक सवाल है कि मरने के बाद इंसान जाता कहाँ है? क्योंकि मरने के बाद दो ही जगह है, एक स्वर्ग एक नरक। और स्वर्ग में आप जा नहीं सकते जब तक आपका पाप क्षमा ना हो। बिना पाप क्षमा हुए कोई स्वर्ग में नहीं जा सकता। आपको पता है ना, बाहर गांव में जाने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? पासपोर्ट, वीजा होना चाहिए। हालेलुया, हालेलुया। आप एयरपोर्ट पर जाके बोलेंगे मुझे अमेरिका जाना है, तो बोलेगा हाँ आइए बैठ जाइए। ऐसा नहीं होता है। वैसे ही अगर आपको मरने के बाद स्वर्ग जाना है तो उद्धार का जो टिकट है, उद्धार का पासपोर्ट जो वीजा है, वो आपको बनवाना पड़ता है। हेलो, हालेलुया। तो मरना तो सबको है, हम सब मरेंगे, लेकिन मरने के बाद आप जाना कहाँ चाहते हो, स्वर्ग या नरक? अगर स्वर्ग जाना चाहते हो तो स्वर्ग जाने के लिए पाप क्षमा होना जरूरी है, मोक्ष होना जरूरी है। और आपको मोक्ष कोई भी नहीं देगा। आप दूध की दुकान में जाके बोलोगे मुझे एक लीटर तेल दो, आपको नहीं मिलेगा। आप जूते की दुकान में जाके बोलोगे मुझे एक जोड़ी कपड़ा दो, तो नहीं मिलेगा। आप जहाँ गाड़ी गैरेज में बनती है वहाँ फ्रिज ले जाके बनाओगे तो नहीं बनता। हालेलुया। गाड़ी बिगड़ती है तो गैरेज में जाना पड़ता है, कपड़ा चाहिए तो कपड़े की दुकान में, दूध चाहिए तो दूध वाले की दुकान में। वैसे अगर आपको मोक्ष चाहिए, मुक्ति चाहिए, तो आप दुनिया में कहीं पे भी जाएंगे तो आपको मोक्ष मुक्ति नहीं मिलेगा, क्योंकि मोक्ष मुक्ति वही देता है जिसके पास है, और वो यीशु मसीह है।
वो यीशु मसीह है जिसके पास मोक्ष है, मुक्ति है। क्यों उसके पास मोक्ष और मुक्ति है? क्योंकि वही एक निष्पाप और पवित्र खुदा है जिसने सारे लोगों के पापों को अपने ऊपर लिया और अपना लहू बहाया और लोगों को क्षमा और मुक्ति दी है। Hallelujah, hallelujah. अगर आपको मरने के बाद स्वर्ग में जाना है तो तुम्हारे पास मोक्ष मुक्ति होना जरूरी है। और मोक्ष मुक्ति अगर चाहिए तो आप कहीं पे भी जाओगे तो नहीं मिलेगा। जो चीज जहां है वो पाने के लिए वहीं जाना पड़ता है। Hallelujah, hallelujah. आप पासपोर्ट के ऑफिस में जाके बोलो मुझे राशन कार्ड बनवाना है, बना देंगे ना? क्यों? और राशन कार्ड के ऑफिस में जाके बोलो मुझे पासपोर्ट बनवाना है, बन जाएगा ना? क्यों? पता आपको जवाब क्या मिलेगा? भाई साहब आप कहां आए हो? आप वो आपको अंदर से बोलेगा खिड़की में से, कहां आए हो? राशन कार्ड बनवाना है तो राशन कार्ड के ऑफिस में जाओ, पासपोर्ट बनवाना है तो पासपोर्ट ऑफिस में जाओ। वैसे ही जिंदगी में मोक्ष पाना है, मुक्ति पाना है, पापों से क्षमा पाना है तो सिर्फ यीशु के पास ही मुक्ति मिलती है।
हालेलुया।
आप कितना भी नदी में नहाओ, कितने भी नेक काम करो और कुछ करो, मुक्ति मिलेगी ही नहीं। और जब तक किसी को मुक्ति नहीं मिलती, जब तक किसी का पाप क्षमा नहीं होता है, वो इंसान मरने के बाद भूले से भी जन्नत में नहीं जाएगा। अब आप सोच लो, जिंदगी का भरोसा नहीं, लोग कभी भी मर जाते। बच्चा माँ के पेट में मर जाता है, डिलीवरी होती तब मर जाता है, लोग जवानी में एक्सीडेंट से मर जाते हैं। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। हालेलुया। अच्छा है मरने के पहले मोक्ष और मुक्ति पाले। Hallelujah, hallelujah. अच्छा है मरने के पहले मोक्ष और मुक्ति पाले। आपको मैं बता दूं, मत्ती दो का सात में लिखा है, ध्यान से सुनो। जब हेरोदेस ने ज्योतिषियों को चुपके से बुलाकर उनसे पूछा कि तारा ठीक समय कब दिखाई दिया था। हालेलुया। राजा जो हेरोदेस था, मैं आपको बताना चाहता हूं क्योंकि समय नहीं है, एकदम शॉर्ट में वचन सुनते रहो, प्रभु आपको चंगा करेगा। जैसे यीशु मसीह पैदा हुआ ना, उसके पैदा होने से लेकर साढ़े तैंतीस साल तक लोग उसको मारने की फिराक में थे। सोचो, जब से यीशु मसीह पैदा हुआ तब से लेकर उसको साढ़े तैंतीस साल तक वो इस दुनिया में था।
तब तक उसको तरह तरह से लोगों ने कोशिश किया मारने के लिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मौत की क्या मजाल जो वो यीशु मसीह को मिटाए। यीशु मसीह तो एक ऐसा खुदा है जो मरे हुए मुर्दे को भी जिलाए। कई लोग कहते हैं अरे यीशु मसीह खुद ही मर गए, वो खुद को नहीं बचा सके तो हमको क्या बचाएँगे। ऐसी गलत फहमियाँ यहाँ से ये, ये, ये डिपार्टमेंट से निकाल के फेंक दो। साढ़े तैंतीस साल लोगों ने यीशु मसीह को मारने की कोशिश की, बड़े बड़े लोगों ने नहीं मार सके, लेकिन साढ़े तैंतीस साल के बाद उसने खुद मौत को स्वीकार किया। हालेलुया। यीशु किसी के मारने से नहीं मरा, क्योंकि उसने खुद मौत को स्वीकार किया। क्योंकि bible में लिखा है पाप की मजदूरी मौत है और सबने पाप किया था। वो मौत हमारे और तुम्हारे लिए लिखी गई थी, लेकिन वो मौत यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया, इसके लिए मर गया। हमारा तुम्हारा पाप उसने अपने ऊपर ले लिया, इसलिए वो मरा। उसने मौत को स्वीकार किया। और तो मैं तो ऐसा कहूँगा कि यीशु मसीह मरा नहीं, वो तो शहीद हो गया। जो भी लोग देश के लिए मरते हैं ना, ये नहीं कहा जाता है कि वो मर गए, ये कहा जाता है वो शहीद हो गए। हालेलुया। इस भारत देश में न जाने कितने देशभक्त लोग हैं। हालेलुया। क्या वो नहीं मरे? मैं आपको पूछ रहा हूं, इस भारत देश में न जाने कितने देशभक्त लोग हैं जो इस देश के लिए शहीद हो गए, मर गए कि नहीं? अरे बोलो ना यार। तो आप उनको बोलते हो क्या, अरे आप तो खुद ही मर गए, हमको क्या बचाओगे? लेकिन उन देशभक्तों को अगर आप पूछोगे तो एक आवाज आएगी, हम मरे तुम्हारे लिए। सारे देशभक्त जो है वो ये कहेंगे, हम मरे तुम्हारे लिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जो लोग ऐसे कहते हैं यीशु मसीह खुद ही मर गया, हमको क्या बचाएगा, वे लोग परमेश्वर का अपमान कर रहे हैं। यीशु मसीह इसलिए मरा कि तुमको और मुझको जिंदगी मिले।
हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया। ध्यान से सुनो, मैं जल्दी से आपको बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह इस दुनिया में क्यों आया, यह आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और मैं जल्दी जल्दी बोलूँगा, आप पढ़ो मत, सिर्फ लिख लो या ध्यान में रखो, नहीं तो रिकॉर्डिंग है बाद में ले लो। यूहन्ना की पुस्तक बारह अध्याय का सैंतीस में लिखा है कि वो उद्धार करने आया। हालेलुया। यूहन्ना दस का उन्नीस में लिखा है, दस का दस में लिखा है कि वो जीवन देने के लिए आया। यूहन्ना चौदह का सत्ताईस में लिखा है कि यीशु मसीह ने कहा, मैं तुम्हें मेरी शांति दिए जाता हूं। यीशु मसीह शांति देने आया। चौथा, मरकुस की पुस्तक छठा अध्याय का चौवन से लेकर छप्पन तक पढ़ेंगे तो ऐसा लिखा है, उसने सबको चंगा किया। यीशु मसीह चंगा करने आया। लूका चार का अठारह अगर आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि यीशु मसीह छुटकारा देने के लिए आया। और यूहन्ना नौ का अगर उनचालीस आप पढ़ेंगे तो लिखा है वो न्याय करने के लिए आया। हालेलुया। आज इंसान को जीवन में क्या चाहिए? सबको उद्धार चाहिए, सबको मोक्ष चाहिए, सबको मुक्ति चाहिए। वो यीशु मसीह देने आया। आज इंसान के पास ये जो जीवन है ना, इस जीवन को और एक जीवन चाहिए। यीशु जिंदगी को जिंदगी देता है। हालेलुया। ये जिंदगी तो एक मरी हुई जिंदगी के जैसे है। हालेलुया। तो यीशु मसीह एक नया जीवन देने आया, यीशु मसीह शांति देने आया, यीशु मसीह चंगाई देने आया, यीशु मसीह छुटकारा देने आया और यीशु मसीह आपको न्याय दिलाने आया। और इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति आपको उद्धार नहीं दे सकता, आपको जीवन नहीं दे सकता, सच्ची शांति नहीं दे सकता, कोई आपको चंगा नहीं कर सकता, कोई भी आपको छुटकारा नहीं दे सकता और कोई भी आपका न्याय नहीं दिला सकता। Hallelujah, hallelujah. हेलो, मानते हैं ना आपको शांति की ज़रूरत है, हाँ, चंगाई की ज़रूरत है, छुटकारे की ज़रूरत है, एक नया जीवन चाहिए। हाँ, कई लोग के साथ ज़िंदगी में बड़ा अन्याय हुआ है। मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ, आपने बड़ी कोशिश की, आप पुलिस में गए होंगे और कहीं गए होंगे, आपके साथ न्याय होना चाहिए था लेकिन आपको न्याय नहीं मिला। आज इस मंच पर खड़े होकर मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि एक बार यीशु के पास आकर दुआ करके देख लो कि यीशु तू मुझे न्याय दिला दे। आप देखना आपको न्याय मिलता है कि नहीं। हालेलुया। एक बार कह के देखो कि यीशु मेरी जिंदगी को एक नई जिंदगी दे दे, यीशु मुझे मेरे पापों से मुक्ति दे दे, यीशु मुझे जीवन की शांति दे दे, यीशु मुझे छुटकारा दे दे। ये सारी चीजें सिर्फ यीशु के पास ही मिलती हैं और कोई दुकान में, मेडिकल में आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि वो परमेश्वर ही जिंदगी को जिंदगी देता है। परमेश्वर ही मनुष्य को मन की शांति देता है, परमेश्वर ही बीमारों को चंगा करता है, परमेश्वर ही बंधुओं को छुटकारा देता है, परमेश्वर ही जिनके साथ अन्याय होता है प्रभु ही उनको सच्चा न्याय देता है। Hallelujah, hallelujah.
हालेलुया। थोड़ा सा बोल के हम खत्म करेंगे। जब यीशु मसीह पैदा हुआ ना, उसको ज्योतिष लोग, कौन मिलने आया? ज्योतिष लोग। और आज दुनिया में देखो लोग ज्योतिष के पास जाते और ज्योतिष लोग यीशु को मिलने आए। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि उनको पता था कि हमारी जिंदगी इसके हाथ में है। और लोग अपनी जिंदगी के लिए ज्योतिषों के पास जाके पूछते कि बताइए मेरी जिंदगी में क्या होगा। वो तो पैसा बटोरने के लिए आपको कुछ भी बोल देंगे। मुझे एक ने कहा था तेरी दो बीवी होगी, अभी तक उन्नीस साल हो गया, एक ही है, दूसरी कहाँ है मुझे आज तक पता नहीं। ऐसा ज्योतिष लोग बोलते हैं। मेरा हाथ देके कहा था दो रेखा है, अभी तक एक ही औरत को मैंने देखा है, दूसरी को नहीं देखा है। इंग्लिश में बहुत अच्छा लिखा है, वाइस मैन, बुद्धिमान लोग यीशु को मिलने आए। जल्दी से सुनो, बुद्धिमान लोग यीशु को मिलने आए। अभी और बाकी है, डांस है, प्रोग्राम खत्म नहीं हुआ। आज थोड़ा तसल्ली रखो, साल में एक बार रहता है। थिएटर में जाते थे, जब तक दा इंड बोल के ना ऐसा आए उठते ही नहीं थे। और अगर जल्दी खत्म हो जाए, अरे यार पिक्चर बहुत जल्दी खत्म हुई। और यहाँ पे अलग ही खोपड़ी लेके आते, अरे कब खत्म होगा, अरे कब खत्म होगा। एक दिन आएगा बाबू, ये जिंदगी खत्म हो जाएगी, प्रोग्राम की क्या बात करते हो। तब कोई प्रोग्राम आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका प्रोग्राम शुरू हो जाएगा, न्याय का प्रोग्राम। तब आप परमेश्वर को नहीं बोल सकते कि जल, जल्दी करो प्रभु, मुझे देर हो रही है। शांति से बैठो, साल में एक बार रहता है। बाजू वाले को बोलो बैठो। आपको पता है कई जगह में नौ से बारह रखते हैं प्रार्थना। हमने आप लोगों के लिए ऐसा रखा है ताकि आप अच्छे से बैठ के आनंद ले सके, सुन सके, सीख सके, अच्छे से खा के जल्दी जल्दी घर पहुंच सके। हालेलुया। बहुत कम जगहों में आपको ऐसा समय में प्रार्थना रखा जाता है। हालेलुया। तो जल्दी से सुने, यीशु मसीह को मिलने कौन आया? बुद्धिमान लोग। और मैं आपसे कहूं, आप लोग सच में बुद्धिमान लोग हैं, क्योंकि आप यीशु को मिलने आए। मूर्ख लोग, मूर्ख लोग कभी मिलने नहीं आते। मूर्ख लोग वो शाहरुख सलमान को मिलने जाते हैं, करीना कतरीना को मिलने जाते हैं, लेकिन बुद्धिमान लोग खुदा को मिलने आते हैं। Hallelujah, hallelujah. बुद्धिमान इंसान अपने बनाने वाले को मिलना पसंद करता है, और मूर्ख लोग इंसान इंसान को मिलना पसंद करता है। इसलिए आप बुद्धिमान हैं, आप धन्य हैं कि आप प्रभु को मिलने आए। बाजू लोग बोलो मैं बुद्धिमान हूं।
हालेलुया। बुद्धिमान लोग यीशु को मिलने आए। दूसरी चीज ऐसा लिखा है कि उन्होंने बालक को मुंह के बल गिरकर बालक को प्रणाम किया और अपनी थैली खोलकर उसको सोना, लोबान और गंधरस। सोना मतलब क्यों मालूम है? क्योंकि यीशु मसीह राजा था। लोबान मतलब आराधना, और गंधरस जो था कि यीशु मसीह एक दिन हमारे लिए मरेगा। ये तीन चीजें जो यीशु मसीह के जन्म के टाइम यीशु मसीह के पास रखी गई, वो ये तीन चीज को दर्शाती थी कि एक दिन वो राजा बनेगा, एक दिन उसकी आराधना होगी, हालेलुया, और एक दिन वो हमारे पापों के लिए मरेगा। एक बात बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह जब पैदा हुआ, उसको राजा, वो बुद्धिमान लोगों ने सोना दिया। हालेलुया। बुद्धिमान लोग खुदा को मिलने आते हैं, बुद्धिमान लोग खुदा को कुछ देने आते हैं, बुद्धिमान लोग खुदा की आराधना करने आते हैं। ओ my God, मैंने कहा आप लोग बुद्धिमान हैं। इधर की बत्ती जल रही है, आपकी कब जलेगी? बुद्धिमान लोग यीशु को मिलने आए कि नहीं आए? सो बुद्धिमान लोग हमेशा यीशु को मिलने आते हैं, बुद्धिमान लोग हमेशा परमेश्वर को भेंट अर्पण देने आते हैं, और बुद्धिमान लोग हमेशा प्रभु की आराधना करने आते हैं। Hallelujah, hallelujah. आप धन्य हैं, आप प्रभु को मिलने आए, आप उसकी आराधना करने के लिए आए। ऑलरेडी आपने उसकी आराधना की। Hallelujah, hallelujah. कुछ देर के बाद एक ऐसा समय आएगा आप प्रभु को भेंट और अर्पण देने का। हालेलुया। यीशु मसीह हमारा राजा है। हालेलुया। हमारा प्रभु है, सब कुछ उसी ने दिया है। ये जिंदगी उसकी है, ये दिमाग, ये आँख, ये हाथ, ये पैर, ये हवा, ये पानी, सब खुदा का है, कुछ भी हमारा नहीं है। मैंने कहा कुछ भी हमारा तुम्हारा नहीं है, सब प्रभु का है। और एक दिन हम प्रभु के पास चले जाएंगे खाली हाथ, तब वो हमारे हाथों को मालामाल करेगा, तब वो हमारी जिंदगी को आबाद कर देगा। हम जन्नत में उस, उसके साथ रहेंगे फरिश्तों के जैसे। हालेलुया। खुदा ने, किसी ने क्या खूब कहा, खुदा ने इंसान को बनाया बस एक मोहब्बत के वास्ते, वरना फरिश्ते कम ना थे जन्नत में इबादत के वास्ते। हालेलुया।
मेरे पास समय नहीं है, लेकिन मैं एक मिनट लूंगा। जैसे आपने परमेश्वर का वचन सुना, आप अपने बॉडी को जल्दी से चेक करें। सिर्फ एक मिनट आपको देता हूं। जो जो लोग बीमार थे, गांठ था, सर दर्द, बदन दर्द, कुछ भी था, अपने बॉडी को चेक करें। और किसी को भी चंगाई मिलती है तो अपने हाथ को आप उठा लें, चेक करें, जल्दी से अपने बॉडी को चेक करें, अपने हाथ को उठा ले। देखो ऑलरेडी लोगों ने हाथ उठाना शुरू किया है। अगर आपको चंगाई मिली है तो अपने हाथ को उठा ले। देखिए आगे वाले थोड़ा ऐसा पीछे पलट के देखे, हाथ उठा के रखे। देखो ये वे लोग हैं जिनको चंगाई मिली है। देखो बच्चा भी हाथ उठाया, बच्चे को भी परमेश्वर ने चंगा किया। इधर भी देखो बच्चे लोगों ने हाथ उठाया है। जिसको चंगाई मिली है, ध्यान से सुनो, कोई इधर जादूगिरी नहीं चालू है। जिनको चंगाई मिली है ईमानदारी से हाथ उठा ले वे लोग। ये देखिए, आप खुद घूम के ऐसे देखिए, इतने सारे लोग चंगे हो गए हैं। कैसे? कैसे? परमेश्वर ने उसके वचन के द्वारा लोगों को चंगा किया है। ऐसी चंगाई बाबा जी के पैर पड़ने से और पैर धो के पानी पीने से और काला गुड़िया घोड़े का नाल लाने से नहीं होता, नींबू लेके आके घर में लटकाने से नहीं होता। सरेआम परमेश्वर ने साबित किया कि वो यहाँ पे है। वरना सुनो सुनो, वरना मैं क्या चीज हूं कि किसी का एक बुखार भी दूर कर दूं। आपको समझ में आ रहा है? मैं खुदा नहीं हूं, मैं खुदा का नौकर हूं। फिर से वे लोग हाथ उठाओ जिनको चंगाई मिली है, जिनको चंगाई मिली है, जिनको चंगाई मिली, हाथ उठाए। आप देख रहे हैं, ये एक सबूत है क्या कि ये खुदा का काम है। मेरी बातों से कोई चंगा नहीं हो सकता, लेकिन ये परमेश्वर का जो वचन है मैंने यहां से कहा और आपने सुना, और मैंने पहले ही कहा था कि वचन सुनने के समय प्रभु चंगा करेगा। हालेलुया। और कई चमत्कार तुमको यहां से जब बाहर निकलोगे तो चेक करना, कई चमत्कार रास्ते में होंगे, कई चमत्कार घर में जाने के बाद, और कई चमत्कार कुछ दिन के बाद तुम्हारी जिंदगी में होगा। ये मैं यीशु मसीह के नाम में कहता हूं। और जो मेरे मुंह से निकलता है यीशु मसीह के नाम में, परमेश्वर हमेशा उसको पूरा करता है। Hallelujah, hallelujah. तो ऐसे होता है वचन सुनने का फायदा। कोई झाड़ फूंक करने की जरूरत नहीं है। प्रभु की महिमा के लिए एक जोरदार ताली हो जाए।